नगर परिश्वद मन्सौर की कर्मचारियों के द्वारा भगवान गणिश की प्रतिमाओं को अपमानित तरिके से गंदे नाले में फेकती हुए एक वीजिव वारल होने की बाद हिंदु समाज आक्रोशित हो उठा वहीं हिंदु संगठनों ने नगर परिश्वद CMO मुहमद अश्वाग पर हिंदु भावनाओं को आहत करने का आरोप लगाते थे CMO को सस्पेंट करने की मांग करते थे प्रदर्शन किया देखे रिपोर्ट मंसौर के भानपुरा नगर में नगर परिश्वत के कर्मचारियों द्वारा भगवान करने इश्वी की प्रतिमाओं को अपमान चनक तरीके से गंदे नाले में फेकते खुए वीजियो वायरण होने के बाद हिंदु समाज भड़क उठा है हिंदु समाज के लोगों ने नगर परिश्वत के सीए मों महमद अश्वाग पर च्वान पूचकर हिंदु भावनाओं को ठेस पहुंचाने का आरुप लगाते हुए प्रदाश्वन किया हिंदु समाज के लोगों का कहना है कि मुहम्मद अश्वाक के निर्देश पर ऐसा किया गया है पर यहां के सीमो अस्पाक खान द्वारा यह जो क्रत्ति करवाया गया हिंदु भावनाओं को ठेश पहुचाई गई कि एसी गंदी जेगे जहां पर लेटरिंग करी हुई है वहां पर जंडों को पटकाया गया मुर्तियों को उस गंदे पानी में विसर्जन करवाय गया यह स्थिदी देगे भानपुरा का हिंदु समाथ और हमारे गुरुजी के सानित्ति में वहां पर इकत्रित हुए अब अगर प्रिसासन अतिसिक्र सीमो को बर्खास्त नहीं करता है अतिसिक्र उस पर काया एफायर नहीं करता है हमारे धर्म को ठेस पहुचाने वाली और वो खारवजेनी गुरुप से जंता के बीच में आके अगर माफी नहीं मांगता है तो कल ठाने का और नगरपाली का और तेसिल का पूरी भानपुरा की वा भानपुरा शेत्र की जंता एक साब घेराओ करेगी और जो हमारे साथ अन्याय हुआ उसका धूस परिणाम भोगने के लिए प्रसासन तयार रहेैं प्रसासन द्रवारा नगरपाली का द्रवारा वा हमारे बाहनाव को पहुत गए चोटने चाहता है प्रदर्शन को देखते हुई मौके पर भारी पुलिस पल को तैनात किया गया पहीं हिंदू संगठनों की प्रिश्वासन से मांग है कि सीमो मौहमत अश्वाब को तूरं सस्पेंट किया जाए और अगर ऐसा नहीं होता है तो उनके द्वारा बड़े पेमाने पर प्रदाश्वन किया जाएगा यूर्ट रिपोर्ट अम्पी नियूज मंसौर